नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे बेस्ट किड्नी डाइट शो हेल्दी तड़का में जहां हम आज आपको बताएंगे किड्नी के मरीजों के स्वास्त को ध्यान में रखते हुए एक वाइट ओमलेट बनाने की विधी इस ओमलेट के एक खास बात ये है कि इसका सेवन हेल्दी लोगों के लिए भी अच्छा है चलिए देर किस बात की बनाना शुरू करते हैं एक वाइट ओमलेट इसको बनाने के लिए आपको चाहिए दो अंडे जिनका सिर्फ आपको एक वाइट ही प्रयोग करना है एक चोटा प्यास बारी कटा हुआ, एक हरी मिर्च बारी कटी हुई और वीज निकली हुई, एक चुटकी सेधा नमक, एक चुटकी हल्दी, एक चुटकी काली मिर्च पाउडर वैसे तो साधरन ओमलेट बनाने में इनका प्रयोग काफी होता है लेकिन इसको अगर हेल्दी बनाना है तो आप इसमें कुछ सबजियां भी डाल सकते हैं जैसे पत्ता गोबी और गाजर, आपको बता दें पत्ता गोबी और गाजर दोनों ही ऑप्शनल है और एक चमच ओलिव ओईल, तो चलिए बनाते हैं एक बाइट ओमलेट इसको बनाने के लिए आपको सबसे पहले अंडे के सफेद वाले भाग को अच्छे से फैटना होगा फिर इसमें सारी सबजियां और मसाले डाल कर इसको ठीक से मिला ले और आज थोड़ी धीमी कर दें ताकि ओमलेट जले नहीं जब ये एक तरफ से पक जाए तो इसको दूसरी तरफ से भी पका ले और फिर इसको पैन से निकाल ले लीजे, स्वादेश्ट और हेल्दी एग वाइट ओमलेट तयार है किड्नी की मरीज इसका सेवन सुभा के नाश्टे में करें ये एक ऐसा विकल्प है जो आपके स्वास्त के साथ-साथ आपके रोजाना के अहार में भी एक अच्छा बदलाव लेकर आएगा तो आज के लिए बस इतना ही, उमीद है आपको हमारी विडियो पसंद आई होगी हम हमेशा अपने चानल पर किड्नी मरीजों के अहार से जोड़ी जरूरी जानकारी देते हैं आप हमारे चानल के माध्यम से किड्नी मरीजों की डाइट से जोड़ी सारी जानकारी ले सकते हैं। अगर आप यापका कोई अपना किड्नी की समस्या से परिशान है तो इसके लिए आप कर्मा आयरवेदा से संपर कर सकते हैं। अगर आप किड्नी की समस्या से फरिशान है तो डिस्क्रिप्शन में नीचे दिये गए गूगल फॉर्म में अपनी समस्या लिख कर हम तक पहुचा सकते हैं हमारी टीम 24 गंटे के अंदर आप से खुद संपर करेगी इंडिया के बेस्ट किड्नी डाय चानल पर आने के लिए और हमें इतना प्यार देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद